दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त लोकेश कुमार शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Bhardwaj chemistry, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं n+l rule के संदर्भ में। देखिए, n+l rule के अंदर यदि हम सबसे पहले बात करें तो n का मतलब होता है मुख्य क्वांटम संख्या, मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। वहीं l का मतलब होता है दिग्गंशी क्वांटम संख्या, मतलब एजीमेथल क्वांटम नंबर। देखिए, ये नियम कक्षकों की ऊर्जाओं के संदर्भ में बताता है, मतलब जिस कक्षक के लिए n+l का मान कम होता है उसकी ऊर्जा भी कम होती है। इसी प्रकार से n+l का मान अधिक होने पर कक्षक की ऊर्जा भी अधिक होती है। देखिए, हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन कक्षकों में ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में प्रवेश करता है, मतलब भरा जाता है। मतलब इस नियम के अनुसार इलेक्ट्रॉन पहले उस कक्षक में प्रवेश करेगा जिसके लिए n+l का मान न्यूनतम होगा, मतलब कम होगा। यदि किन्हीं दो या दो से अधिक कक्षकों के लिए n+l का मान समान मिलता है तो उस कंडीशन में इलेक्ट्रॉन पहले उस कक्षक में प्रवेश करेगा जिसके लिए n का मान न्यूनतम होगा, मतलब जिसके लिए n का मान कम होगा। यहाँ n मुख्य क्वांटम संख्या और l दिग्गंशी क्वांटम संख्या होती है। दोस्तों, इसको हम अच्छी तरीके से समझने के लिए कुछ उदाहरणों का सहारा ले सकते हैं। यहाँ हम उदाहरण की बात करें तो 4s और 3d में से किस कक्षक में इलेक्ट्रॉन पहले भरा जाएगा, इसके लिए आप इनके n+l के मान कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ 4s के लिए यदि हम n+l का मान देखें तो 4 + 0 इक्वल्स टू 4 होगा। वहीं 3d के लिए यदि n+l का मान देखें तो 3 + 2 इक्वल्स टू 5 होगा। अब यहाँ पर 3d के लिए n+l का मान अधिक है, इस कारण से पहले 4s कक्षक में इलेक्ट्रॉन जाएगा, बाद में 3d भरा जाएगा। इसी तरीके से यदि हम 4s और 4p में भी देखना चाहें कि कहाँ इलेक्ट्रॉन पहले भरा जाएगा तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए, 4s के लिए n+l का मान 4 + 0 इक्वल्स टू 4 होता है, जबकि 4p के लिए 4 + 1 इक्वल्स टू 5 होता है। तो यहाँ पर पहले इलेक्ट्रॉन 4s में भरा जाएगा क्योंकि 4s के लिए n+l का मान कम होता है। इसी तरीके से यदि हम एक और उदाहरण की बात करें और 4f व 4d का मान देखें तो 4f के लिए n+l का मान 7 होता है, जबकि 4d के लिए 4 + 2 इक्वल्स टू 6 होता है। मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पहले 4d में जाएगा और बाद में 4f में जाएगा।
दोस्तों, हम एक और उदाहरण की बात करते हैं। हम जानते हैं कि थ्री पी और फोर एस में से इलेक्ट्रॉन पहले कहाँ भरा जाएगा। देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं कि थ्री पी के अंदर n+l की वैल्यू फोर होती है, जबकि फोर एस में भी ये वैल्यू सेम मिलती है। यहाँ वैल्यू सेम होने के रीजन से अब हमको n की वैल्यू देखनी होती है। थ्री पी में n की वैल्यू थ्री होती है, जबकि फोर एस में n का वैल्यू फोर होता है। यहाँ n का वैल्यू जिसका कम है, इलेक्ट्रॉन वहीं पर सर्वप्रथम भरा जाएगा और बाद में जहाँ पर n की वैल्यू ज़्यादा है वहाँ पे इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा। मतलब पहले थ्री पी भरा जाएगा, उसके बाद में फोर एस भरा जाएगा, क्योंकि थ्री पी में n का वैल्यू कम है जबकि फोर एस में n का वैल्यू ज़्यादा है। दोस्तों, इसको और अच्छे से समझने के लिए आप इस टेबल का यूज कर सकते हैं। इसमें देखिए ये कक्षक हैं first S, two S, two P, three S, three P, three D, four S और फोर पी। इधर लेफ्ट में कक्षक हैं जिसमें हम एन, एल और दोनों का योग मतलब सम n+l। यहाँ फर्स्ट एस के लिए जो एन का मान है वन है, टू एस के लिए टू है, इसी तरीके से टू पी के लिए टू है, थ्री एस के लिए थ्री होगा, थ्री पी के लिए थ्री होगा, थ्री डी के लिए भी थ्री होगा, फोर एस के लिए फोर होगा, फोर पी के लिए फोर होगा। इसी तरीके से यदि हम देखें एल का वैल्यू तो फर्स्ट एस के लिए ज़ीरो होगा, टू एस के लिए भी ज़ीरो होगा, टू पी के लिए वन होगा, थ्री एस के लिए ज़ीरो होगा, थ्री पी के लिए वन होगा, थ्री डी के लिए टू होगा, फोर एस के लिए ज़ीरो होगा, फोर पी के लिए वन होगा। क्योंकि हम लोग जानते हैं एस का वैल्यू ज़ीरो होता है, पी का वैल्यू वन होता है, डी का वैल्यू टू होता है और एफ का वैल्यू थ्री होता है। अब यदि n+l की बात करें तो फर्स्ट एस के लिए वन होगा, टू एस के लिए टू होगा, टू पी के लिए थ्री होगा, थ्री एस के लिए थ्री होगा, थ्री पी के लिए फोर होगा, थ्री डी के लिए फाइव होगा, फोर एस के लिए फोर होगा और फोर पी के लिए फाइव होगा। दोस्तों, कक्षकों का ऊर्जा का क्रम या इलेक्ट्रॉन के कक्षकों में भरने का क्रम हम अफबाऊ थ्योरी के अकॉर्डिंग इससे पीछे वाले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। यदि आपको वो लेक्चर वॉच करना है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को फॉलो करके वॉच कर सकते हैं। इसमें हमने जाना था सबसे पहले फर्स्ट एस में इलेक्ट्रॉन जाएगा, उसके बाद टू एस भरा जाएगा, उसके बाद टू पी, फिर थ्री एस, फिर थ्री पी, उसके बाद में फोर एस।
फोर एस के बाद में थ्री डी, थ्री डी के बाद में फोर पी, फोर पी के बाद में फाइव एस, उसके बाद में फोर डी, फिर फाइव पी, फिर सिक्स एस, इसके बाद में फोर एफ भरा जाएगा, फिर फाइव डी, उसके बाद में सिक्स पी, उसके बाद में सेवन एस, उसके बाद में फाइव एफ, उसके बाद में सिक्स डी और लास्ट में सेवन पी भरा जाएगा। तो इस प्रकार से हम n+l की वैल्यू फाइंड आउट कर बता सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन पहले किस ऑर्बिटल में प्रवेश करेगा। दोस्तों, आशा करते हैं आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। यदि ऐसा है तो आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Thanks for watching.